Hello everyone and welcome to day five of EPS, that is exam practice series. आज भी हम लोग सोशल स्टडीज़ के कुछ चैप्टर्स को करने वाले हैं। तो आज का जो चैप्टर है वो है agriculture and power sharing. Agriculture और Power Sharing से कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पिक किया गया है, इससे आपको एक्सप्लेनेशन किया जाएगा, साथ ही साथ आपका रिवीजन के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। सो पहले क्वेश्चन को पॉज करके खुद इसे आंसर करने का ट्राई करें, फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन को सुने। पहला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग से, मैच द फॉलोइंग टाइप का क्वेश्चन है। कॉलम ए और कॉलम बी बना हुआ है इसमें। तो इसमें ये समझना है कि कौन सा कॉलम ये, अ, मिस अरेंज्ड है, ठीक से अरेंज नहीं है, ठीक है, आगे पीछे है, इसको आपको ठीक से अरेंज करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आने के चांसेस हैं। तो कॉलम ए में आप देख सकते हैं अलग-अलग, अ, अ, क्रॉप्स के नाम दिए हुए हैं और यहाँ पर उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि कौन सा सीज़न है या कौन सा ग्रुप है, ज्वार बाजरा रागी क्या होता है, किसको कहते हैं, तो पहल, अ, फिर वीट है, राइस है। तो पहले इसको अच्छे से समझते हैं। तो इसमें से आपको फ़ायदा ये हो सकता है कि मान लीजिए पाँचों का पाँचों आपको नहीं पता है, कोई भी एक या दो पता है, तो उसके थ्रू हम लोग गेस कर सकते हैं। जैसे कि हम लोगों को ये पता है कि मिलेट्स, मिलेट्स जो होता है वो तीन चीज़ों से मिलके बना होता है, ठीक है, वो होता है ज्वार, बाजरा और रागी। तो इससे ये क्लियर हो गया हमारा कि वन का ई होगा, ठीक है। अब इसके बाद पूरा का पूरा खेल ऑप्शंस का है। यहाँ पर ऑप्शन मैंने नहीं रखा है, ऑप्शंस आपको वहाँ पे दिए रहेंगे, ठीक है, ताकि आपको समझ, समझने में आसानी हो। अब जिसमें भी आपको वन का ई मिल जाए, ठीक है, वही आपका करेक्ट होने वाला है, वही वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होना है, जिसमें कि वन के साथ ई लिखा होगा ऐसे ब्रैकेट में, टू के साथ डी लिखा होगा। तो अगर अब इसमें एक और दिक्कत ये होता है कि वन के साथ ई वाला हो सकता है दो ऑप्शन हो जाए, ठीक है, तब आपको देखना पड़ेगा कि दूसरा या तीसरा को पकड़ना होगा, ठीक है। तो इस ट्रिक से भी हम लोग सही आंसर को बना सकते हैं। तो एक हमें मिल चुका है कि ज्वार बाजरा का वन का ई हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग देखते हैं कि लिगुमिनस क्रॉप्स को, तो लिगुमिनस क्रॉप्स जो होते हैं वो दाल को बोलते हैं, ठीक है, पल्सेस। तो पल्सेस यहाँ पे आ गया, तो फाइव का सी, ठीक है। अब ये जो क्वेश्चन है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इससे हो सकता है कोई भी एक को उठा के भी मल्टीपल चॉइस दे दे। मान लीजिए किसी पूछ देगा कि पल्सेस को क्या कहते हैं, तो लिगुमिनस क्रॉप्स कहते हैं, एक नंबर का ये आ गया। ज्वार बाजरा, बाजरा और रागी को क्या कहते हैं, तो मिलेट्स कहते हैं, उससे भी एक नंबर का क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो समझ आइए कि ये पाँच नंबर का क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, इससे पाँच अलग अलग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर उसके बाद वाटरमेलन, मस्क मेलन, जो मेलन्स जो होते हैं वो कौन से सीज़न में होते हैं, तो ये जायद में होते हैं, ठीक है, तो जायद, ठीक है। अब आपको दो तीन ऑप्शन मिल गया, उसके बाद बाकी तो आपको आंसर बताने की भी ज़रूरत नहीं है, वो बाकी का ऑप्शन उसमें करेक्ट आपको सेट मिल जाएगा वहाँ पर, ठीक है। तो हो गया ज्वार बाजरा रागी मिलेट्स, पल्सेस हो गया लिगुमिनस क्रॉप। मेलन जो होते हैं वो कब उगाया जाता है, तो जायद के सीज़न में उगाया जाता है, ठीक है। वीट क्या है, तो वीट है रबी का क्रॉप है, राइस क्या है, खारीफ का क्रॉप है। इस तरह से सभी आंसर्स मिल गए। अगला मैच द फॉलोइंग एक और है, इसमें हम लोग देखते हैं अब left hand side right hand side में फिर से दिए हुए हैं, तो इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन रिलेट करना है हमें। जैसे कि इसमें एक तो हमें बहुत सिंपल सा दिख रहा है कि के सी सी का फुल फॉर्म है किसान क्रेडिट कार्ड। ये तो हमारा फाइव का सी जिसमें रहेगा, सभी ऑप्शन में सर्च कीजिए कि फाइव का सी कहाँ है, फाइव का सी कहाँ है। तो हो सकता है फाइव का सी सिर्फ एक ठो में ही है, मतलब आपको पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं, वही आपका करेक्ट आंसर है। अगर फाइव का सी एक या दो तीन में ऑप्शन में दिया हुआ है तब आपको और भी कहीं कहीं देखना है। जैसे कि गुड़ को हम लोग जैगरी कहते हैं, ठीक है। अब वन का ई और फाइव का सी, ये दोनों को लेके खोजिए कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें वन का ई भी है और फाइव का सी भी है, वही आपका करेक्ट आंसर होने वाला है, ठीक है। तो इतने में आपको आंसर मिल जाता है, तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है और जितना टाइम टेकिंग ये देखने में लग रहा है उतना टाइम टेकिंग होता नहीं है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में घबराना नहीं है। और भी कुछ देखते हैं हम लोग। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर फल और सब्जी होता है, हॉर्टिकल्चर ये हो गया। फाइबर, फाइबर जिससे धागा ये जैकेट वगैरह बैग्स वगैरह बनाए जाते हैं, बैग्स वगैरह, ठीक है, जूट, जूट से बनता है, गोल्डन फाइबर बोला जाता है, ठीक है। और जो एक लास्ट बच गया leguminous fixing nitrogen from the air, इससे जो ऑप्शन बच गया जो नहीं भी आता लास्ट में वो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। Cultivation of fruits and vegetable, अभी अभी हमने देखा था फ्रूट्स एंड वेजिटेबल के कल्टीवेशन को क्या कहते हैं, हॉर्टिकल्चर। देखिए अब वही मैच द फॉलोइंग में पूछा, यहाँ पे एक नंबर का अलग से पूछ दिया, तो क्वेश्चंस को बहुत अलग अलग ढंग से पूछा जा सकता है, ठीक है। हॉर्टिकल्चर हो गया, तो इस तरह से हम लोग इसको बना सकते हैं। सेरीकल्चर, मान लीजिए सेरीकल्चर से पूछ देगा, सिल्क, सिल्क के बारे में होता है, रियरिंग ऑफ सिल्क को सेरीकल्चर बोलते हैं, ठीक है। खेती होता है, एग्रीकल्चर होता है, इस टाइप से बहुत सारे क्वेश्चन फॉर्म किए जा सकते हैं। अगला है which of the following statements are correct about commercial farming. इसमें से चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, ठीक है, और चारों के चारों स्टेटमेंट किसके बारे में है, कॉमर्शियल फार्मिंग के बारे में। क्वेश्चन को समझिए, which of the following statements are correct about commercial farming. इनमें से जो दिए गए स्टेटमेंट हैं इनमें से कौन से सही है कॉमर्शियल फार्मिंग के बारे में, मतलब कि कॉमर्शियल फार्मिंग के बारे में चार बातें बताई गई हैं, इसमें से एक सही है या दो सही है या चारों सही है, तो ये आपको बताना है। तो कॉमर्शियल फार्मिंग के बारे में चलिए देखते हैं। पहला, farming is done in a larger area. Commercial farming का उद्देश्य क्या होता है कि मार्केट में सेल करना, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। तो ये छोटे मोटे पैमाने पर नहीं होता, बड़े पैमाने पर होता है। तो farming is done in a larger area है सही। Slash and burn is a type of commercial farming. Slash and burn एक टाइप का फार्मिंग होता है, ठीक है। पहले स्लैश का मतलब होता है काटना, पुराने पेड़ों को, जंगली पेड़ है चाहे झाड़ी है उसे काटना, फिर उसको आग लगा दिया जाता है, ठीक है, बर्न कर दिया जाता है, फिर उसके बाद उस पर खेती होती है, तो इसे स्लैश एंड बर्न कहते हैं। तो स्लैश एंड बर्न बहुत ही ओल्ड टेक्निक है, बहुत ही पुराना टेक्निक है, तो ये कमर्शियल फार्मिंग में नहीं आता है। ये किस में आता है? ये आता है प्रिमिटिव फार्मिंग में, प्रिमिटिव फार्मिंग में आता है, ठीक है। प्रिमिटिव इंटेंसिव फार्मिंग भी बोलते हैं, सबसिस्टेंस फार्मिंग भी बोलते हैं इसको, ठीक है, हाँ सबसिस्टेंस फार्मिंग बोलते हैं, primitive farming. Slash and burn के अलग अलग नाम है, अलग अलग जगहों में आ जाता है, कहीं पे इसको झूमिंग बोलते हैं, ठीक है, मालपा बोलते हैं, ये सब इससे भी क्वेश्चन बहुत पूछता है। तो स्लैश एंड बर्न फिलहाल तो यहाँ पर ये गलत है क्योंकि ये कॉमर्शियल फार्मिंग नहीं है।
Use of latest technology, commercial farming जो किसान होते हैं बड़े पैमाने पे करते हैं, इनके पास ढेर सारा पैसा होता है, तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि इरिगेशन करने के लिए स्प्रिंकलर वगैरह का यूज़ करते हैं, ट्रैक्टर वगैरह से काम लेते हैं, तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इनके पास होती है अवेलेबल, तो ये भी हमारा सही है। आउटपुट इज़ लो, आउटपुट का मतलब जो रिजल्ट, जैसे कि जितना टन में अनाज उत्पादन हुआ, प्रोडक्शन हुआ, क्या वो कम होता है? नहीं, जब इतना कुछ हम लोग अप्लाई कर रहे हैं तो वो भी तो ज़्यादा रहेगा, मैक्सिमम रहेगा, मतलब ये ऑप्शन भी गलत है। तो इससे हमें पता चल गया कि टू और फोर गलत है, वन और थ्री सही है। ठीक है, देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही बता रहा है। पहला हम बोल रहा है बोथ टू एंड थ्री, क्या बोथ टू एंड थ्री सही है? टू तो गलत है, थ्री सही है, तो ये तो होगा नहीं, क्योंकि एक सही है भले लेकिन एक तो गलत है, टू तो गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी बोलता है कि one two and three, one two and three मतलब ये, ये तीनों, ये तीनों में तो ये दोनों सिर्फ सही है, ये तो गलत है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। थ्री में बोलता है one three and four, C में one three four, one three four, four भी तो गलत है, ये भी नहीं होगा। लास्ट में बोलता है both one and three, D number, both one and three, हाँ तो वन और डी, वन और थ्री ये दोनों सही है, मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है। ठीक है, इस तरह से हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जो अगला चैप्टर है हमारा फार्म, फार्मिंग एग्रीकल्चर के बाद Power Sharing. Power Sharing से कुछ क्वेश्चन यहाँ पे लिया गया है, आइए देखते हैं। Power Sharing में दो देशों का जिक्र था, एक श्रीलंका था, एक बेल्जियम था। ठीक है, तो इन दोनों का बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन दिया गया उससे क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पर बेल्जियम से आया है question. In Belgium tension created between dash and dash speaking people during nineteen fifties and sixties. Belgium में तनाव क्रिएट हो गया था किन भाषा बोलने वाले लोगों, किन किन भाषा बोलने वाले लोगों को। ठीक है, तो कौन कौन से भाषा बोलने वाले लोगों के बीच में तनाव हुआ था ये आपको बताना है बेल्जियम में। तो बेल्जियम में हुआ था डच और फ्रेंच के बीच में। ठीक है, डच और फ्रेंच के बीच में, तो यही हो जाएगा सही जवाब। अब इसमें आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट करने के लिए अलग अलग ऑप्शन दिए जाएंगे, जैसे कि फ्रेंच यहाँ पे दिया हुआ है, डच यहाँ पे दिया हुआ है, तो आपको फ्रेंच और डच दिख रहा है, लेकिन किसके बीच में हुआ था? English तो नहीं होगा, पॉलिश तो होगा नहीं, तो डच भाषा बोलने वाले और फ्रेंच भाषा बोलने वालों के बीच में झगड़ा था जो कि बेल्जियम में चल रहा था, इसलिए ये आपका आंसर नंबर वन सही होगा। The natives of Sri Lanka spoke Sinhalese language and followed. Sri Lanka से देखिए एक क्वेश्चन आ गया। श्रीलंका के रहने वाले जो लोग थे वो कौन सी भाषा बोलते थे? सिन्हलीज लैंग्वेज बोलते थे, उनकी भाषा थी सिन्हलीज लैंग्वेज। अब पूछ दिया है कि कौन से धर्म को फॉलो करते थे। एक तो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, लेकिन पूछ दिया है कि कौन से इन्फॉर्मेशन धर्म को फॉलो करते थे। तो यहाँ पर चार धर्मों के नाम है, Muslim, Buddhism, Hinduism and Christianity. So the correct answer is Buddhism. वे लोग बुद्धिज़्म को फॉलो करते थे। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं।
Which of the following statement is not correct about power sharing? Power sharing chapter है, Power Sharing के बारे में कुछ बातें दी गई हैं कि Power Sharing होता क्या है, Power Sharing होता क्या है, क्या सही है या गलत है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखते हैं, Power Sharing it is the spirit of democracy, ये डेमोक्रेसी का स्पिरिट है, ये स्टेटमेंट बहुत ही फेमस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये करेक्ट है कि हाँ डेमोक्रेसी को सपोर्ट करता है, क्योंकि पावर को हम लोग शेयर करते हैं, ठीक है, जो शक्तियाँ हैं उन्हें हम लोग बांट देते हैं। जैसे कि कोई राष्ट्र है, कोई देश है, उसके सेंट्रल पावर को हम लोग कुछ शक्ति देते हैं, फिर स्टेट पावर को देते हैं, state, state government, central government, state government, फिर लोकल गवर्नमेंट। इस तरह से क्या हो रहा है, पावर बढ़ता जा रहा है। तो कह सकते हैं ना कि यहाँ के लोगों को भी अधिकार मिल रहा है, यहाँ के लोगों को भी अधिकार मिल रहा है, अलग-अलग जगह अधिकार मिल रहा है, तो डेमोक्रेसी भी यहाँ पे दिख रहा है। तो कह सकते हैं ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है। कॉन्सेप्ट वाइज एकदम जाइए, बिल्कुल गलत होने का कोई चांस ही नहीं है। अगला स्टेटमेंट है, it reduces the chance of conflict between various social groups. अलग-अलग सोशल ग्रुप्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा होना, तनाव होने के चांस को रिड्यूस करता है। यहाँ पे लिखा हुआ रिड्यूस करता है, ये नहीं कि आप कॉन्फ्लिक्ट देख लिए समझ आइए कि झगड़ा को बढ़ाता है, नहीं, झगड़ा को रिड्यूस करता है, चांस को कम करता है। अब अगर हम लोग पावर को बांटेंगे, सबको पावर मिलेगा थोड़ा थोड़ा, सबको थोड़ा थोड़ा मिलेगा तो झगड़ा क्यों होगा, जब पावर बढ़ ही जा रहा है, तो इसलिए कॉन्फ्लिक्ट को कम करता है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या है। It ensures political stability. Political stability, stability मतलब स्थिरता। अ-, अगर स्थिर रहेगा मतलब सब कुछ शांत रहेगा, तो बोलते हैं ना माहौल एकदम स्थिर है, शांत है। तो अभी पहला ही वाला स्टेटमेंट से ये हम लोग को कंफर्म हो जाएगा। इसमें क्या बोल रहा था कि वेरियस सोशल ग्रुप्स में कन्फ्लिक्ट को कम करता है, तनाव कम हुआ मतलब स्टेबल है, तनाव कम हुआ मतलब स्टेबल है, तीसरा वाला भी सही है, ठीक है। चौथा है it creates differences on the basis of language. ये भाषा के आधार पर भेदभाव करता है, डिफरेंस करता है, ऐसा तो नहीं है, उसमें तो पावर को बांटा जा रहा है, सबको दिया जा रहा है, तो ये आंसर हमारा, ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। तो जो भी ऑप्शन में नंबर फोर दिया रहेगा वो ऑप्शन तो होगा नहीं, ठीक है। यहाँ फोर दिया हुआ है, ये नहीं होगा, यहाँ भी फोर लिखा हुआ है, ये नहीं होगा, ये और ये है, तो टू और थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे one two three, one two three सब सही है, तो ऊपर का सब सही था, तो आंसर हो जाएगा इसका डी, ठीक है। ये तो हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो इस तरह से हम लोग और क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे आने वाले वीडियो में। ट्राई करेंगे कि मैप वर्क को थोड़ा बता दें और कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह या फिर इकोनॉमिक्स से कुछ टॉपिक अगर ऐसा मिलता है तो उसको भी आज के एक और वीडियो में डाला जाएगा, ठीक है। Thank you for watching. If you like the video you can share it to your friends so that they can also, uh, do the revision for their exams. And thank you so much. Have a good day. Bye.